लेकिन है कि आप नकली हिंदुत्ववादी हैं। जब
कौन असली है और कौन नकली है?
लेकिन देशद्रोह का आरोप जो आप पर लगा है उस पर आपका जवाब क्या है?
आपको लगता है
कि आपने धर्म के आधार पर लोगों को उकसाया?
एक धर्म के लोगों को मतलब
मुझे लगता था बड़ी मजबूत है नवनीत राणा, अभी आपकी आंखों में आंसू की झलक देखी मैंने।
भाजपा की नवनीत राणा चुनाव हार गई हैं।
देखो, मैं रो नहीं रहा हूँ, मैं खुशी में मेरे आंसू निकल रहे हैं।
ये आंसू आपके टूटने के संकेत हैं।
मेरे आंसू टूटने के संकेत नहीं, ये इमोशंस है जो मेरे कहीं ना कहीं वो दुख और दर्द।
चलो भाई।
दोस्तों, जो भी godi anchor आ रहा है नवनीत राना के हार पर मंदिर के घंटे की तरह बजा करके चला जा रहा है। खुद देख लीजिए कि कैसे अंजना ने नकली हिंदू और देशद्रोह पर इसकी फिरकी ले ली।
जब आप दो हज़ार उन्नीस में चुनाव जीत कर आई तो आप निर्दलीय सांसद बनकर आई, लेकिन है कि आप नकली हिंदुत्ववादी हैं। जब
कौन असली है और कौन नकली है, अगर वो किसी को ठेकेदारी दे दी है कि कौन असली हिंदुत्व है, क्योंकि आज तो उनके बैनरों पे लग रहा है कि वो असली और वो दूसरे नकली हैं, तो उनको उनकी सुनने के लिए या वो सर्टिफिकेट साइन करके नहीं देंगे कि कौन असली हिंदू और नकली है। और आज मैं उठ के आई हूँ, मैं हिंदुस्तान की बेटी हूँ और मैं आज हिंदुत्व दिखाने के लिए नहीं, आज मेरे पास वो आवाज़ और वो मुकाम है जहाँ पर लोग मेरी आवाज़ सुनते हैं, तो वो चीज़ का बाहर ला के लोगों के बीच में रखना ये मेरा कर्तव्य है और मैं करूंगी।
पर एजेंडा बीजेपी का, इसलिए लोग पूछते हैं कि नवनीत राणा के मन में ऐसा तो नहीं है कि
अच्छा हिंदुत्व का अड्डा बीजेपी का है, सभी को आगे बढ़ाने का
किसानों का मुद्दा उठाती ना, में किसान मर रहे हैं, महंगाई है, बेरोजगारी है, हनुमान चालीसा इससे आम आदमी का भला हो रहा है क्या? आपको काम करना चाहिए था, महंगाई का मुद्दा हो, बेरोजगारी, विदर्भ के किसान कभी वो झांकने नहीं गए, वहाँ देखने नहीं गए क्या हाल है। आप खुद ही मुद्दे लेकर, आप तो जनप्रतिनिधि हैं।
मैं तो लड़ती हूँ, तब भी हमने आंदोलन किए, तब भी हमने आवाज उठाई। आज बेरोजगारी तीन गुना ज्यादा, वो मेरा सवाल था उनको, उस पर चिंता दिखानी चाहिए।
उसी पर आंदोलन जारी रखती ना जब तक आपको।
हम करेंगे, पर मेरा धर्म जो सिखाता है उसे उसके लिए भी लड़ना मेरी आ, मुझे
धर्म ये सिखाता है कि आप जय श्री राम का ये अंगवस्त्र पहनिए, उसी से आप असली नकली हिंदू साबित हो पाएंगे।
असली नकली तो दिखा रहे हैं।
आप कह रहे हैं कि अगर कोई इस तरह से हनुमान चालीसा पढ़ता है तो अपने घर में पढ़े, जनता ने वोट किया है, आप कह रही हैं चुनावी मैदान में मेरे सामने आओ, कैसे मुकाबला करेंगे?
मुझे लगता है वो जो मुझे लगता है कैसे मुकाबला करेंगे, जैसे मैं आज मुकाबला करके आई हूँ। modi जी की लहर दो हज़ार चौदह में थी और सुनामी दो हज़ार उन्नीस में थी।
मस्त जोक मारा।
हाँ जी, तो ये बात इसे अच्छे से समझ लेना चाहिए कि अगर हिंदुत्व का सर्टिफिकेट इसे किसी से नहीं चाहिए तो किसी और को भी इसका सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। और जहां तक बात रही हिंदुत्व की, तो ये आर एस एस का दिमागी उपज है जिसका हिंदू धर्म से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, और शायद ये बात इसे भी नहीं पता। नवनीत राणा कह रही है कि मेरे पास आवाज और मुकाम दोनों है, इसलिए लोग मुझे सुनते हैं। पर अब मुकाम और अहंकार दोनों अमरावती की जनता ने तो छीन लिया। और जब इससे सवाल किसानों के मुद्दे पर, महंगाई पर, बेरोजगारी पर पूछ लिया गया तो बोलती बंद हो गई कि मैं लड़ती तो हूँ। क्या कोई बता सकता है कि इसने इन मुद्दों पर कब कब लड़ाई लड़ी, महंगाई और बेरोजगारी पर कब कब आंदोलन किया? अमरावती की जनता ही बता दे। अगर ये सच होता तो अमरावती की जनता इसके साथ होती, लेकिन कहते हैं ना कि हाथी के दांत खाने के और और दिखाने के और होते हैं। नवनीत राणा ने एक बड़े मजे की बात की कि modi लहर दो हज़ार चौदह में थी और सुनामी दो हज़ार उन्नीस में थी, पर शायद ये कहना भूल गई कि टाई टाई फुस दो हज़ार चौबीस में रही।
सारा लहर, सारा अहंकार, चार सौ पार, फलाना ढिमका, सब का सब धरा ही रह गया और बैसाखी के सहारे सरकार बनानी पड़ी, जिसकी कोई गारंटी नहीं है कि कब तक टिकेगी।
आपने कहा कि सत्ता अगर चली गई और ऐसी नौबत आई कि उन्हें
आ, मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी, बहुत आ, मेहनत कर कर खून का पानी किया है मैंने, बहुत लाइफ में स्ट्रगल कर कर यहाँ तक पहुंची हूँ। आप हनुमान चालीसा के लिए आप जेल के पीछे डालते हैं तो यही प्रश्न मेरा उनको है।
पर नवनीत राणा, आपको हनु
पावर का दुरुपयोग जो तरीके से उद्धव ठाकरे ने किया, हनुमान चालीसा के विरोध में जेल में डाला।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
नहीं, किस विरुद्ध, किस चीज के विरुद्ध आपको डाला गया था?
पर जेल जेल
हनुमान चालीसा पढ़ने के लिए या फिर शांति भंग करने की कोशिश के लिए?
मैं तो एक सौ उनचास का पालन कर रही थी।
लेकिन जो आरोप है वो ये है कि एक तो वही देशद्रोह का मुकदमा एक सौ चौबीस से आप पर लगा, दूसरा ये कि आपने धर्म के आधार पर लोगों को उकसाया, तो जाहिर तौर पर आपने एक धर्म के लोगों को इंसाइट किया, तो इंसाइटिंग वायलेंस, आपने उकसाया लोगों को। ये
एक धर्म के लोगों को मतलब
आप बहुत दुखी थी तो वो भावुक तस्वीरें आपकी दिखी, और दूसरी तरफ मुंबई पुलिस कहती है कि ये देखिए वीडियो, वो तो चाय पी रही थी हमारे साथ बैठ।
और बिस्लेरी की बॉटल्स पड़ी थी, पानी की बॉटल्स पड़ी थी, पैकेज।
हाँ, क्या था सच, क्या था?
मैं मैं आपको सच बताती हूँ, मुझे पहले तो उन्होंने सबसे बड़ी मिस्टेक की, आफ्टर छह बजे के बाद कोई महिला को पुलिस स्टेशन बिठा नहीं सकते। खुद की मेहनत से खून पसीना एक करके यहाँ तक पहुंची हूँ।
ये आंसू आपके टूटने के संकेत।
भाजपा की नवनीत राणा चुनाव हार गई हैं।
अरे भाई एक रुमाल देना मनीष। देखो मैं रो नहीं रहा हूँ, मैं खुशी में मेरे आंसू निकल रहे हैं।
मेरे आंसू टूटने के संकेत नहीं, ये इमोशंस है।
तो जी पावर के मिसयूज पर ये रोना रो रही हैं, पर आए दिन modi सरकार पावर का मिसयूज करती रहती है, इस पर इसकी बोलती बंद हो जाती है। बताइए, शांति भंग करने के लिए इसे जेल में क्या डाला गया तो विक्टिम कार्ड खेलने लग गई कि हनुमान चालीसा पढ़ा इसलिए फलाना ढिमका करने लगी कि मुझे जेल में डाल दिया गया। लेकिन अंजना ने इसके मुंह पर ही सच बोल दिया कि तुम्हारे ऊपर देशद्रोह का मुकदमा लगा है और धर्म के आधार पर लोगों को उकसाने भड़काने का भी मुकदमा लगा है। इस पर भी इसके हलक सूख गए। मतलब ये भी भाजपा के नक्शे कदम पर चलते हुए नफरत की राजनीति से अपनी कैरियर की शुरुआत की, जिसका रिजल्ट ये हुआ कि अमरावती की जनता ने इसे वहां से उखाड़ करके फेंक दिया। और godi anchor ने इसके आंसू पर जब सवाल पूछ लिया तो जवाब सुनकर हंसी आती है कि एक तो ये बुरी तरह हार गई और दूसरी तरफ इसके आंसू पर godi anchor सवाल पूछ रही है। ये दोनों अगर एक साथ देखा जाए तो बहुत कुछ समझ में आता है।
लेकिन देशद्रोह का आरोप जो आप पर लगा है उस पर आपका जवाब क्या है?
कीप this और वेदर your,
क्या क्या आपने देशद्रोह का जुर्म किया है?
आपको लगता है?
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।